तो स्वागत है आप सभी का यापन एकेडमी के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में आज के इस वीडियो में हम लोग उर्दो ग्रामर के अंतरगत फेल माजी को समझने वाले हैं फेल माजी आखिर है क्या और लड़ी हरांखिस के पहले वाले वीडियो में आप लोगो दा रहे थी तो एक बार फिर से आप लोगों को बता दिया जाएगा ताकि रिवाइज हो जाए और फेल माजी की जितने भी किसमें है यानि कि जितने भी टाइप है हर एक टाइप को एगदम डीपली समझेंगे और हर एक टाइप से आप लोग के एक्जाम में कुछा जाता है तो वीडियो तो काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है आप सभी लोगों के लिए तो स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बीना स्किप की कंप्लीट देखिएगा ताकि किसी भी तरह का कोई भी डाउट किसी भी टॉपिक से न रहे आप लोग के माइंड में हर एक डाउट क्ल करते हैं जैसा कि आप लोग देख सकते हैं बोड पर लिखा हुआ है उर्दु ग्रामर फॉर क्लास 10 और 12 क्लास के लिए हैं लेकिन इसके इलाव अगर आप किसी इंट्रेंट से तो भी आज का ये वीडियो काफी हेलफूल होने वाला है तो चलिए स्टार्ट करते हैं फेल म करिया काम कोई क्या कहते हैं और माजी मतलब पास्ट यानि कि जो पास्ट टेंस में काम हो चुका हो यानि कि जो काम जो क्रिया गुजरे हुए समय में बीते हुए वक्त में हो चुकी हो उस तरह के काम को कहते हैं फेल माजी ठीक है न तो आई होब आप लोगों को फेल माजी समझ में आ गया अब फेल माजी की छे किसमें है यान की छे टाइप है पहला है माजी मुतलक यान की फेल माजी मुतलक दूसरा है फेल माजी करीब तिसरा है फेल माजी बाईद चौथा है फेल माजी इस्तिमरारी या फिर इसको नातमाम भी कहते हैं फेल माजी नातमाम पांच तो एकदम deeply समझेंगे क्योंकि आप लोग के exam में question पूछा जाता है must important है यह 6 का 6 type ठेचा तो चलिए एक करके हम लोग समझते हैं एकदम deeply माजी मुतलग किसे कहते हैं वह यानि कि fail माजी मुतलग किसे कहते हैं स्टार्टिंग में बस fail नहीं लिखी हूँ क्यों कि अलड़ी यहां पर लिखा हुआ है और इसी का तो च्छे टाइप है ना तो देखिया उस काम को खत्म हुए पता ना चले कि अभी खत्म हुआ है या फिर बहुत पहले खत्म हो चुका है ठीक है उस तरह की काम उस तरह की क्रिया को कहते हैं फेल माजी मुतलग जैसे कि हामिद गया, हामिद अभी गया या फिर बहुत पहले चला गया है, नहीं पता चल रहा है, हामिद गया बोलने से नहीं पता चल रहा है कि यह जो जाने का काम हुआ है, यह अभी हुआ है या फिर बहुत पहले हो चुका है, तो फिर इस तरह के फेल को इस तरह की किरिय या फिर बहुत पहले हसी नहीं पता चल रहा है किरिया का खत्म होना कि पास टाइम में कब खत्म होए नहीं पता चल रहा है तो क्या कहेंगे फेल माजी मुतलग और पेल माजी मुतलग को पहचाने का trick है कि इसके last में, मतलब किरिया के last में अक्थर अलिफ देखने को मिलेगा नहीं तो छोटी ये, नहीं तो बड़ी ये जैसे कि हामिद गया, last में अलिफ है उसी तरीके से उसने कहा last में अलिफ है वह हसा, last में अलिफ है और अगर छोटी ये भी रहेगी जैसे कि वह हसी तो लास्ट में छोटी ये है ठीक है या फिर वे लोग गए लास्ट में बढ़ी ये है तो फेल माजी मुतलग को पहचानने का क्या क्लास में या तो आप लोगो देखने को मिलेगा नहीं तो छोटी यह नहीं तो तो जैसे कि हामिद गया ये तो था फेल माजी मुतलग, अब लास्ट में है लगा दीजिए हामिद गया है, यानि कि अभी काम हुआ है, हामिद गया है, इससे क्या पता चल रहा है, कि काम अभी खत्म हुआ है, हामिद गया है, उसने कहा है, वो आई है, यानि कि ये काम अभी ह हuç वा है वह आई है काम को खत्म होए जादा देर नहीं हुआ हो आई है ठीख है तो इस तरह के है को क्या कहेंगे फैल माजी करीब तो फैल माजी करीब को पहन लेख ब investment है तो यह実 हिसार्मी उस आप जीए जैसे है जर्ब माजरी मुटलब था अब इस के लास्ट में Hangi क्लास्ट में है सिर्फ लगा तेज़े तो Hangid गया है फेल माजी मुतलग के लास्ट में अगर आप लोग को है या फिर है देखने को मिले तो उस तरह के फैल को क्या कहेंगे वे लोग आए हैं तो फिर वो भी क्या कहला था फेल माजी करीब ही कहला था अब आगे बढ़ते हैं तीसरा जो टाइप है वह फेल माजी बाइद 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 इसे ही आप लोगो पता होना जाना चाहिए कि जिस काम को खत्म है बहुत देर हो चुकी हो पास्ट टाइम में तो काम खत्म हुआ है लेकिन उस काम को खत्म हुए बहुत देर हो चुकी हो तो उस तरह की काम को कहते हैं उस तरह की क्रिया को कहते हैं फेल माजी बाइद जैसे की हामिद गया था वह आई थी वह हसी थी यानि कि जो काम हुआ था यह बहुत पहले खत्म हो चुका है ठीक है तो इस तरह के क्रिया को क्या कहेंगे फेल माजी बाईद और पहचानने का ट्रिक क्या है कि लास्ट में था थे थी देखने पर मिलेगा आपको जैसे कि हामिद गया फेल माजी मुतलक था और लास्ट में बस था लगा दीगे तो क्या हो गया यह हो गया फेल माजी बाईद तो माज़ी इस्तिमरारी तरफ जिसे पता चलता है कि ऊस्तिमे काम जयाएना लगतार जारी उस तरह के फैल क्रिया उस तरह की काम को कहते हैं जैसे की हामिद जाता था क्या पता चल रहा है कि आज पक्रास्ट तो इसे क्या पता चल रहा है कि पास्ट टाइम में गुजरेवे वक्त में काम लगातार होता था तो इस तरह के फेल को कहेंगे फेल माजी इस्तमरारी ठीक है और पहचानने का ट्रिक क्या है बस माजी मुतलक के लास्ट में ताथा तीथी लगा दीजिए जैसे कि ताथा तीथी या फिर तेथे देखने को मिल जाए उस तरह के फेल को क्या कहेंगे फेल माजी इस्तमरारी आंक बंद करके ठीक किजिएगा ठीक है पांचवा टाइप है फेल माजी शकिया या फिर एहतमाली नामी में शकिया यानिकि जिसमें शक पाया जाए आप 100% कंफर्म नहीं कि वो काम हुआ है या फिर नहीं हुआ है शक पाया जाए तो उस तरह की काम उस तरह की खिरिया को क्या कहते हैं फेल माजी शकिया जैसे कि हामिद गया होगा आप कंफर्म नहीं है शक पाया जा रहा है कि हामिद गया होगा वह आई होगी वे लोग बोले होंगे वह हम गया होगा लगा दिए और भी और undert 20 है अगया उतल्प अीड माजी होगी प्रोंग मारें होंगे तो लास्ट में होंगे तो पैचानने का आप लोगों को समस्माश में unterstützen प्रोंगा आगे बढ़ते हैं लास्ट चछथा टाइप है फेलusu इस Carry तमनार या या फिर शर्तिया किसे कहते हैं वह किरिया जिसमें तमन्ना पाया जाए या फिर शर्त पाया जाए नामी में तमन्नाई या फिर शर्तिया जिसमें तमन्ना या फिर शर्त पाया जाए उस तरह की किरिया को कहते हैं फेल माजी तमन्नाई ठीक है जैसे कि हामिद वक्त पर जाता तो बस मिल जाता मिल जाती ती रहेगा ठीक है हामिद वक्त पर जाता तो बस मिल जाती ठीक है तो यहां पर क्या पता चल रहा है हामिद वक्त पर जाता यहां पर शर्थ पाया जा रहा है कि अगर हामिद वक्त पर जाता तो उसकी बस नहीं छुड़ती उसकी बस मिल जाती ठी कि फेल को कहेंगे फेल माजी तमन्नाई ठीक है और इसको पहचाने का ट्रिक क्या है कि लास्ट में ता ते ती क्या है आएप या फिर वे लोग व्योग वक्त पर पहुंचते तो ट्रेन नहीं छोटी तो नась में क्या है टे काश हुआ बोली होती यहां पर हम्हैं की छे के टाइप को समझ चुके हैं आई होप आप लोगों को हर एक टाइप एकदम अच्छे तरीके से समझ में आया होगा कमेंट बॉक्स में लिख कर बता दिएगा और अगर बात करें कोशन किस तरह से पूछा जाता है तो वही पुराना तरीका है कोई भी एक सेंटेंस देगा और कहेगा कि बताये या फिर कहेगा कि फिल माजी क रीब की मिसाल मंदर जजयल में इसे कौन है इस तरह से तो बहुत कम पुछता है लेकिन यह फिल माजी की कौन सी किस्म है यह ज्यादा फेमस कोश्चन पुछने का तरीका है कोई भी एक सेंटेंस उठा लेगा जैसे कि वे लोग गए हैं बताइए यह फेल माजी की कौन सी किस्म है ठेके यह कोश्चन पुछने का तरीका बहुत ज़्यादा फेमस है और नीचे चार ऑप्सन दिया रहेगा ऑप्सन अ में को समझ गये हैं और ठ्रिक साथ में याद कर लेते हैं तो समझे कि अब आप लोग को टेंशन लेने की दरूरत नहीं है जाएंगे एक्जाम सेंटर पर और इस टॉपिक से किसी भी तरह का कोश्चन पूछेगा ना तो आप लोग धाड़ा धाड़ा आख बंद करकर बना कर बना कर आएंगे ठीक है ना अप लोग टेंशन फ्री रही अगर येच्छे टॉपिक समझ चुके हैं तो यह सभी टॉपिक से एक भी कोश्चन आप लोग का छोटने वाला नहीं है ठीक है तो इसी बात पर अभी तक आप लोग ने वीडियो को लाइक नहीं किया है ना तो लाइक कर दे कमेंट बॉक्स में लिख कर बता दे और ज्यादा सिदा वीडियो को शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाव उठा सके चानल पर नहीं नहीं आया हुए तो चानल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि इस तरह का इंपोर्टेंट वीडियो जब अब बात आती है हो मुँक्ष क्यों पूश्टी हुँ और उसका आप लोगो को कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है और उसके बास से मैं आप लोगों को स्कृम याँ पर आप लोगों क्या है इसको छोड़ कर आप अपने हिसाब से सोचिए कि फैल माजी मुतलग का कौौन सा एक्जांपल और हो सकता है ठीख है तो दो एकजांपल दी दारन कमेंड बॉक्स में बताना और fail-mazi, iştemorahy, इसका भीmingENT क्योंकि ज्यादा tough तो है नहीं example आप आसानी से सोच सकते हैं यह तो बहुत आसान है और उसी तरिके से fail-mazi, šakya का भीDER and comment box में लिखकर बताना है और last जो है न और अगर समझ में आया है तो आप खुद से उधारन सोच पा रहे हैं कि नहीं ठीक है तो कमेंट बॉक्स में आप लोग लिखकर जरूर बताइएगा जिसका सही एंसर होगा उसको हमारे तरफ से मिलेगा हट ठीक है तो चलिए आज कि इस वीडियो को हम लोग यहीं पर इंड क कर दिया होगा चैनल पर नए नया होंगे चैनल को सब्क्राइब कर लिए वे दियुक्त अपलोग की तैयारी एकदम जबरदस तरीके से नहीं तरीके से कराई जाएगी बस आप लोग पूरे लगन और मगन के साथ मेहनत करते रहें ठीक हैं बाकी आप लोग का सिलिबस कमप कवर कर चुके हैं और कुछ-कुछ टॉपिक बचे हुए जो कि आप लोग को कम्प्लीट करा दिये जाएंगे साथ में हिंदी ग्रामर भी में लेकर चल रही हूं तो अगर आप लोग का हिंदी है तो हिंदी ग्रामर को जरूर पढ़े हैं क्योंकि हिंदी ग्रामर से 33% आप ल लोगा ठीक है तो शलिए इसी के साथ में आप सभी लोगों से विदा लेती हूं कि मिलेंगे हम लोग इसके नेक्ट वडियो में नेक्स टॉपिक के सांथ तब तक के लिए जहिंद और खुदा हाफिल्ज